हेलो फ्रेंट्स वेलकम तो माई चैनल एंजिनियर.87 आज के स्काड़ा के वीडियो में हम स्काड़ा के अंदर ऑब्जेक्ट साइज और हम जो लोकेशन प्रोपर्टी है वो दोनों को एक साथ हम कैसे अपलाई करते हैं वह मैं आज आपको सिखाने वाला हूँ मीन्स यहां प देखना तो पहले न्यू विंडो ले लेता हूँ यहां से न्यू विंडो क्रियेट करना होगा नाम में लोकेशन और प्लस मैं आज ऑब्जेक्ट साइज दोनों का साथ में यूज करूंगा तो यह नाम देता हूँ लोकेशन प्लस ऑब्जेक्ट साइज तो यह मैंने क्रि skulle किसे स्वाइडर सब्सकिتबाएं। इसको बढ़ा कर लेते हैं अब इसकी वैल्यों सो कराने के लिए यहां टेक्स में जाके हैस डाल डेते हैं शिप्ट के साथ थ्रीप्रेस करना होग आपको तो उसको बढ़ा कर लेना हैब स्लाइडर को टेग देते हैं SL और इसको यहाँ पे value display में जाके analog में जाना होगा और वहाँ पे SL डालना है अब देखते हैं एक बार की हमारा जो यह है वह value दिखा रहा है कि नहीं so guys आप runtime में देख सकते हैं सो गाइस यहां पर आप देखें कि जैसे मेरी स्लाइडर की वैल्यू इंक्रीज होग दी वैसे ही नीचे जो है मैंने दिया है वह वैल्यू सो करता है अब चलिए में हम स्टार्ट करते हैं कि आज का में टॉपिक है कि मैंने मुझे क्या करना है कि जो बॉक्स है उसके उपर द पाथ बना लेना है आपको तो यह मैंने पाथ बना लिया और दूसरी बार में लेता हूँ यह मेरा पाथ बन गया अब इसकी वीथ आपको यहां लाइन में जाके आप चेंज कर सकते हैं तो मैंने थोड़ा इसकी वीथ है वह बड़ा ली और इसकी भी हम चेंज कर लेते हैं यहां लाइन में जाके अब यहां पर मैं एक बॉक्स ले रहा हूँ इसका color आपको जैसा रखना है यहां से आप रख सकते हैं अब मैं यह box को यहां पे move कराऊंगा फिर यहां पे तो यहां पे मुझे उसकी भीत है यह box की वो कम करनी पड़ेगी फिर यहां थोड़ी ज्यादा करनी पड़ेगी तो ऐसे हम करते हैं अब ठीक है तो यहां से पहले मैं इसको horizontal मुव कराता हूं तो control-d लेता हूं और distance find करता हूं मुझे यहां तक लाना है तो distance आपको यहां से दिख रहा होगा कि आप आपको अगर horizontal move कराना है तो X के उपर आपको देखना होगा तो X मेरा इसका है 550 और इसका है 290 तो इसको हम horizontally location देगे double click करना है यहां से horizontal फिर मुझे left से right ले जाना है तो यहां पे left में 0 आएगा और right में मुझे कितना ले जाना है difference जीतना यानि कि 290 आया था मेरा difference तो मैंने यहां पे यह लिख दिया है अब यहां पे आप देख सकते हैं कि जो value कितनी रखनी है तो मैं यहां 0 से 20 रखता हूँ value तो यहां पे left में जब होगा तब slider की value 0 होनी चाहिए और right में मेरा जब box पहुचेगा त sl डालना है तो यह मैंने कर दिया ok कर देते हैं अब इसको reference के लिए लिया था तो delete करते हैं अब मैं run time में देखता हूँ आप देख सकते 0 से 20 में मेरा slider horizontally move कर रहा है अब देखें यहां पे आके इसकी जो width है वो कम हो जानी चाहिए और left end है वो fix रहना चाहिए तो अब मैं व पर double click करके आपको यहां object side में width को आपको change करना है तो width में जाएंगे आप अब यहां पे देखें कि जब मेरी maximum width 100 हो यानि कि starting में मेरी maximum width 100 होगी तब slider की value 0 होनी चाहिए अब जब मेरा slider 20 की value पर पहुचेगा तो मैं यहां 20 डाल रहा हूँ तब मेरी जो length है मिनी चाहिए त पूरा rarely में ले रहा हूँ अब value यह fix नहीं है फिर आप runtime में जाके बारी बारी से देख सकते हैं और आपको perfect side लेनी है तो यहां अभी मैं 50% से थोड़ा कम यानि 30% रखता हूँ और मेरा left portion anchor करता हूँ क्यूंकि left में मुझे width change नहीं करानी है right में से change करानी है तो जहां पे हमें fix रखना है जो part वहां पे anchor point आएगा तो left है मेरा anchor point हो जाएगा फिर okay कर देते हैं अब देखते हैं runtime में जाके आप देख सकते हैं जैसे 20 पे जाएगा मेरी value change हो जाएगी और यह देखिए यह थोड़ा बहुत ज्यादा कम हो गए तो मैं अब 30% से थोड़ा increase कर देता ह हूँ तो यहां development में जाओंगा double click यहां पे width यहां 30 से थोड़ा ज्यादा कर लेते हैं 50 कर देखते हैं 50 करके runtime में जाते हैं अब यह देखिए यह complete है अब इसको मैं नीचे लाने वाला हूँ box को तो vertical हम distance difference find करते हैं तो पहले यहां इसका duplicate लेते हैं अब मुझे यहां से यहां लाना है अब इसका क्या होगा वह देखते है difference तो इसका अब आपको vertically आना है तो y देखना होगा आपको तो यहां पे y इसका है 290 तो मैं 290 लिखता हूँ Kelsey में 290 माइनस इसका y कितना है सिर्फ 90 है तो मैं 90 तो 200 मेरा difference आ जाएगा तो इसके उपर डबल क्लिक करना होगा वर्टीकल आप एक box पे एक बार horizontal और वर्टीकल दे सकते हैं तो यहां पे वर्टीकल मुझे अब डाउन आना है डाउन कितना आना है 90 आना है और यह सारे वीडियो मैंने पहले भी बनाए है तो आपने वह नहीं देखे तो आप देखे लाइन में देखे लाइन में आप द डाउन में आई box तब मेरी value 40 होनी जाहिए slider की तो यहां पे आप slider की value डालेंगे और यहां box up से down कितना आएगा वह डालेंगे कि ओके करते हैं अब देखते हैं कि वर्टीकल हो रहा है कि नहीं यह देखे अब वर्टीकल इतना ही आएगा क्योंकि हमने यह पूरा यहां तक ही distance कवर किया है तो इतना ही आएगा तो फिर से जाते है development में थोड़ा हम value क्या है वह बढ़ा देंगे तो यहां डबल क्लिक वर्टीकल में अब यहां पे 90 है तो मैं थोड़ा बढ़ा देता हूँ 120 अब देखते हैं इसको पहले डिलेट क कर देता है 110 वह आता है कि नहीं अभी नहीं आ रहा है तो फिर से हम चेंज कर देंगे ऐसे आपको करना है कि वर्टीकल कि वन फिप्टी डालके देखते हैं फिर भी ना हो तो आपको इंग्रीज कर देनी है कि वन एटी मैंने डाला फिर से और कम है टेन जितना कि वर्टी डाल देते हैं अब देखते हैं अब मेरा कंप्लेट आ गया है अब मुझे यहां पर हाइट इसकी थोड़ी कम करने पड़ेगी तो वह कर लेते हैं तो उसके लिए आपको डेवलोप्मेंट में जाना है फिर डबल क्लिक करके यहां पर हाइट अब्जेक्ट साइ चाहिए और मिनीमम मेरी अभी फिलाल में 70 करता हूँ फिर देखेंगे नए हो तो 70 रहनी चाहिए और वेल्यू मेक्सिमम हाइट में मेरी 20 होनी चाहिए स्लाइडर की और 40 तक मेरी स्लाइडर की वेल्यू आए तब यह मिनीमम हाइट हो जानी चाहिए और टॉप में से मुझ कुछ नहीं करना उसको फीक्स रखना है तो बोटम सीलेक कर देना है आपको फिर ओके अब देखते है यह जीरो से 20 कंप्लीट हमारा 20 से 40 आप देख सकते हैं यह परफेक्ट है हमारा तो अब मुझे हाइट में कोई चैंजिस नहीं करने होगे तो यह मेरा 20 से 40 वह नीचे वर्टिकल ही डाउन आएगा अब इसको होरीजंटल ही मुव कराते है डेवलोप्मेंट में जाना है तो अब देखिए एक बॉक्स में आप एक ही बार होरीजंटल और वर्टिकल आप बेच सकते हैं तो मुझे दूसरा बोक्स लेना होगा तो यहां से मैं दूसरा बोक्स क्रियेट करता हूँ अब इसका डुप्लिकेट लेते हैं और यहां तक मुझे ले जाना है तो हूरीजंटले डिस्टंस फाइंट करते हैं तो इसका एक्स है नायन प् altre को मैं लिखता हूँ केलसी में 900 और माइनस इसका डिस्टांस कितना है 550 तो 550 तो मेरा डिफ्रांस ठीक 350 आ जाएगा तो यहां पे डबल क्लिक करते है होरिजोंटल में जाएंगे मुझे राइट में ले जाना है 350 जितना तो वो मैंने डाल दिया यहां लेट में 0 होगा अब स्लाइडर की वेल्यू देखिए 0 से 20 20 से 40 कवर हो गई है अब 40 से आप 60 या फिर पूरा स्लाइडर कवर करना है तो आपको 40 से 100 डाल देना है तो लेट म में जब होगा तब मेरी स्लाइडर की वेल्यू 40 होगी और राइट में मैं पूरा कवर कर देता हूँ 100 ले लेता हूँ यहां पे ऐसे अब ओके तो यह होरेजन्टाली मूव होगा इसको डिलेट करते हैं पहले एक बार देख लेते हैं यह देखिए हो गया तो यह हमारा कंप्लीट है अब यह ना दिखे पहले तो उसके लिए आपको क्या करना है डबल क्लिक करना है फिर यहां विजिबलीटी है वहां पे जाना है अब पहला बॉक्स मुझे कब तक दिखना चाहिए कि स्लाइडर की वेल्यू एसल है वो यहां पे देखिए जीरो से 20 होरिजॉंटल जाएगा 20 से 40 वर्टिकल तो स्लाइडर की वेल्यू 40 से कम होगी तब तक यह पहला बॉक्स दीखना चाहिए तो यहां पे विजिबलीटी डालते है इसकी वेल्यू एसल ग्रेटर देन इकवल टू 40 तब मुझे दिखना चाहिए ग्रेटर देन इकवल टू 40 तब मुझे यह उन रहना चाहिए ठीक है ओके और अब देखते हैं अब यहां पे आप देख सकते हैं एक ही बॉक्स दीखेगा आपको जैसे जैसे स्लाइडर की वेल्यू इंक्रीज होती है और उसकी वीथ कम होती जाएगी फिर वह नीचे आएगा फिर यहां से वह औरीजंटल इमूव करेगा तो गाइस आपको आज का यह वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर देना वीडियो को शेर कर देना और चैनल को सब्सक्रा